Sunny Deol की फिल्म Gadar 2 ने बॉक्स ऑफिस पर गदर मचा दिया है। जी हां दोस्तों, Gadar 2 हर दिन बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है, लेकिन पांचवें दिन यानी कि 15 अगस्त के दिन फिल्म ने 58 करोड़ की भारी भरकम कमाई करके बॉलीवुड और पाकिस्तान के रोंगटे खड़े कर दिए। वहीं अब फिल्म का छठे दिन का कलेक्शन का आंकड़ा भी सामने आ चुका है। जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि Gadar 2 जो कि Sunny Deol की मोस्ट अवेटेड फिल्म थी, वो 11 अगस्त को Akshay kumar की फिल्म ओ my God 2 के साथ सिनेमा घरों में रिलीज हो गई। हालांकि रिलीज होने से पहले बॉलीवुड वालों ने सनी पाजी को हल्के में ले लिया। उनको लगा कि आएंगे और चले जाएंगे, हमारी फिल्मों को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए Akshay kumar ने Sunny Deol के साथ अपनी फिल्म ओ my God 2 को रिलीज करने की गलती कर दी। रिलीज होने के बाद से Sunny Deol की फिल्म Gadar 2 ने तो गदर ही मचा दिया। फिल्म क्रिटिक्स को लग रहा था कि Akshay kumar की फिल्म ओ my God 2 बाजी मार जाएगी, लेकिन Sunny Deol का जादू जो चला ऐसा चला कि उसकी आंधी में दूर दूर तक ओ my God 2 नजर नहीं आई और Gadar 2 ने जमकर बॉक्स ऑफिस पर सबको धो दिया। और जहां एक तरफ Sunny Deol की भारी भरकम आवाज और पाकिस्तान को हिला देने वाले डायलॉग्स, ऊपर से भयंकर एक्शन ने तो फिल्म में चार चांद लगा दिए। वहीं माना जा रहा था कि फिल्म 15 अगस्त को जमकर कमाई करेगी और कुछ ऐसा ही हुआ। उसके बाद फिल्म क्रिटिक्स को लगा कि 15 अगस्त के बाद फिल्म की रफ्तार धीमी हो जाएगी, लेकिन हैरानी की बात यह है कि फिल्म का Craze दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और जितना Craze फिल्म के रिलीज वाले दिन देखने को मिला उससे कई गुना ज्यादा Craze फिल्म के रिलीज के छठे और सातवें दिन पर देखने को मिल रहा है। हालांकि अगले 3 दिन तक Gadar 2 के सारे शोज खचाखच बुक है। वहीं इस फिल्म का Craze इतना है कि मानो Sunny Deol को देखने के लिए लोग ट्रैक्टर में भर भर के आ रहे हैं। वाकई में बॉलीवुड में कोई ऐसी फिल्म का Craze कई सालों बाद देखने को मिला है। वहीं बात करें 15 अगस्त तक तो फिल्म ने अपने रिलीज के 5 दिनों में 228 करोड़ का भारी भरकम कलेक्शन किया। वहीं मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक छठे दिन का कलेक्शन भी सामने आ चुका है और आपको जान के हैरानी होगी कि छठे दिन भी वीकडेज के अनुसार भी फिल्म ने 30 करोड़ की भारी भरकम कमाई की है, जिसके बाद कुल मिलाकर ये फिल्म 6 दिनों में 258 करोड़ का भारी कलेक्शन कर चुकी है और अब इस फिल्म को 300 करोड़ के कलेक्शन में शामिल होने में ज्यादा देर नहीं लगेगी। और माना जा रहा है कि ये फिल्म अगर ऐसी चलती रही तो इस वीकेंड तक 300 करोड़ के आंकड़े को भी पार कर लेगी। वहीं बात करें Akshay kumar की ओ my God 2 की, तो ऐसा माना जा रहा था कि ये फिल्म Gadar 2 को पीछे छोड़ देगी। हालांकि क्रिटिक्स ने इस फिल्म की तारीफ की है, लेकिन उसके बाद भी ओ my God 2 Gadar 2 से काफी पीछे छूट गई है और 6 दिनों में मात्र 75 करोड़ का ही कलेक्शन कर पाई है। वहीं इस साल की सबसे सुपरहिट फिल्म पठान को भी Sunny Deol ने पीछे छोड़ दिया है। अब ऐसा में देखना होगा कि Sunny Deol का ये Craze कितने दिन तक और चलता है। क्या ये फिल्म वाकई में 500 करोड़ को पार कर सकती है? आपका इस बारे में क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।